चलिए, अस्सलाम वालेकुम। आप में से किसने अभी तक ओरिएंटेशन नहीं दिया? मतलब सबने दिया है, ठीक है। आज आपका आखिरी दिन है। हम आज दो चीज़ें करेंगे जो बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्स्टली कि ऑप्शनल के लिए क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है। अभी आपको ऑप्शनल चुनना नहीं है because you are just freshers और आपको अभी थोड़ा टाइम लगेगा, पर ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि ऑप्शनल जब चुनोगे तो क्या चीज़ें दिमाग में रखनी पड़ेंगी। सेकेंडली मैं थोड़ा नोट मेकिंग के बारे में भी बात करूँगा <clears throat> अगर टाइम से परमिट हुआ। ये तो पहला चीज़। सेकेंड सेशन आपका आज होगा आंसर राइटिंग पे, बिकॉज परसों से जब आप रेगुलर बेसिस पे आओगे, फर्स्ट मई से आपकी क्लासेस शुरू होंगे मंडे से, बट संडे को भी आपको आना है। और संडे हमारा वर्कशॉप होगा और उसके बाद मंडे से क्लास शुरू होगा। उसमें आपको पहले ही एक दो दिन के बाद ही आंसर राइटिंग करवाएंगे हम। उसमें क्या-क्या चीज़ें निटिग्रिटीज़ है आंसर राइटिंग की, आंसर राइटिंग मेंस में किस स्पीड से क-, करनी पड़ती है, क्या क्या दिमाग में रखना पड़ता है, हर एक क्वेश्चन को कितने मिनट्स मिलते हैं, वो मेरे बाद वाला सेशन हो-, होगा। तो पहले तो मैं आपको आज थोड़ा एक एनालिसिस दूंगा जो आपको काफ़ी हेल्प करेगा चीज़ों को समझने में। देखिए, ये एग्ज़ाम <clears throat> IAS का एग्ज़ाम या KAS का एग्ज़ाम, KAS की तो चलो बात रहने देते हैं बिकॉज KAS का एग्ज़ाम उतना डिफ़िकल्ट नहीं है जितना UPSC का होता है। तो जो आप IAS के लिए पढ़ते हैं वो आराम से KAS का एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लेते हैं। इनफैक्ट आप जाके कोई भी टॉपर उठाओ, टॉपर क्या आप कोई भी आखिरी बंदा जो है जिसने क्वालिफाई किया है, जो लिस्ट में जिसका नाम आया है, आप उसको पूछना कि आप सिर्फ KAS के लिए पढ़ रहे थे या आपने UPSC भी देना था। वो ऑलमोस्ट सारे के सारे बच्चे UPSC वाले होते हैं, ठीक है ना। वो IAS के लिए पढ़ाई करते हैं, IAS के लिए कोचिंग करा होता है या IAS के लिए सेल्फ स्टडी कर रहे होते हैं, फिर जाके वो KAS का एग्ज़ाम देते हैं। इनफैक्ट यही बच्चे होते हैं जो बाद में SSB का भी एग्ज़ाम देते हैं, और SSB के एग्ज़ाम में भी टॉप जो करते हैं वो सारे के सारे बच्चे सिविल सर्विसेज वाले होते हैं, KAS IAS वाले बच्चे होते हैं। तो ऐसा आज तक तो मेरी नज़र में बहुत कम ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने अपनी नज़र सिर्फ SSB तक रखी और SSB क्वालिफाई किया। बहुत कम ऐसे बच्चे हैं। बहुत ज़्यादा ऐसे बच्चे हैं जो पढ़ते तो सिविल सर्विसेज के लिए है, फिर उनको जो एग्ज़ाम सामने आता है वो सारे एग्ज़ाम दे देते हैं, चाहे SSC का एग्ज़ाम देना है, SSB का एग्ज़ाम देना है, या KAS का एग्ज़ाम देना है, UPSC का एग्ज़ाम देना है।
अब पढ़ाई तो सिर्फ एक ही होती है इसमें, जनरल स्टडीज़ ही पढ़ना है आपको, इसमें तो कुछ है नहीं। और हर एग्ज़ाम में, हर कॉम्पिटिटिव गवर्नमेंट के एग्ज़ाम में जनरल स्टडीज़ ही पूछा जाता है और सी सैट भी आता है इसमें। आपने सी सैट भी कर लिया, वहाँ मैथ रीजनिंग कर लिया, इंग्लिश कर लिया, वही आपका एस एस सी में आता है, वही आपका एस एस बी में भी आता है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि जिसमें जो आपको फिर अलग से करना पड़ेगा। Once you study for UPSC आपका सारा ही कॉम्प्रहेंसिव कवरेज होगा उसमें। पर एक ही काम है जो इंसान नहीं कर पाता है इसमें, दैट इज़ या you don't give enough time to this preparation. आप थोड़ा इंसान थोड़ा जल्दबाजी में होता है। वो अभी आप तेईस साल की उम्र होगी आपकी, चौबीस साल की उम्र होगी, बहुत जल्दबाजी है आपके अंदर कि मुझे जॉब चाहिए, जॉब चाहिए, जॉब चाहिए। उस चक्कर में you settle for the less, you don't have to do that. आपके पास अच्छी एज है, you have you have a very good age. आप अपनी एज में अगर आप दो साल निकाल सकते हैं तो आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं। और के एस के लिए तो दो साल चाहिए भी नहीं, के एस तो थोड़ा थोड़ा सा सटल सा एग्ज़ाम है, लेकिन UPSC के लिए आपको दो साल का in depth analysis, preparation, optional सब कुछ करना पड़ता है। और उतना ज़्यादा ट्रस्ट मी, उतना ज़्यादा डिफ़िकल्ट एग्ज़ाम नहीं है। डिफ़िकल्ट एक ही चीज़ है कि आप सही ग्रुप के या सही बंदों के टच में नहीं होते हो, इसकी वजह से आप भटक जाते हो उस प्रिपरेशन में। बिकॉज ये क्योंकि लंबा प्रोसेस है, there are going to be times जहाँ पर you will not know कि आप क्या कर रहे हो, जहाँ पर there are going to be times जहाँ पर you will be like lost कि मुझे समझ नहीं आ रहा, मुझसे नहीं हो पा रहा, ठीक है ना। कभी ऐसा टाइम आ जाता है इसमें। अभी एक हमारा लास्ट बैच का जो हमारा चल रहा है अभी, उसका एक स्टूडेंट है हमारा, बहुत ही अच्छा स्टूडेंट, बहुत ही हर एग्ज़ाम में अच्छा काम, अच्छा आंसर्स लिखता है, एम सी क्यू करता है, जो काम देते हैं वो करके आता है, इनफैक्ट एक्स्ट्रा करके आता है। Just two days back he came to meet me और कहा कि सर मुझसे नहीं हो रहा। क्यों खामखा का टेंशन लेकर रखा है कि उसका जॉब निकल गया, इसका जॉब निकल गया, मैं अभी तेईस साल का हूँ तो मेरा कोई जॉब नहीं है। मैं उसको यही बात बोली कि आपको जल्दबाजी में रहने की क्या ज़रूरत है, आप अभी तेईस साल के बच्चे हो, आप दो इसको एक एक साल और, आप अगले साल का एग्ज़ाम अटेम्प्ट करो, फिर जाके देखो आप कर पाओगे नहीं कर पाओगे। तो ये ये चीज़ें आती है इसमें, तो घबराना नहीं है, you have to be very positive. इन चीज़ों को बहुत अच्छे से लेना है। ये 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 टाइम खाएगा बट ये आपको बहुत इंसान बनाएगा। ये प्रिपरेशन बाकी प्रिपरेशंस की तरह नहीं है जैसे कॉलेज में हम एग्ज़ाम देते थे या यूनिवर्सिटी में हम पढ़ते हैं, वहाँ पर दैट प्रिपरेशन बहुत ही कम ऐसा होता है कि वो वो आपकी पर्सनैलिटी, वो आपकी समझ बूझ, वो आपका विजडम बदले या विजडम एक्सपैंड करे, बहुत कम ऐसा होता है। लेकिन UPSC की प्रिपरेशन ऐसी है, ये आपको बदल देती है। लाइक जैसे आप आज हो, एक साल के बाद आप ऐसे नहीं रहोगे अगर आप एक सीरियस कैंडिडेट हो तो। ये बदल देता है। लाइक इसमें एक कॉम्प्रहेंसिव एक विजडम डेवलप हो जाता है अक्रॉस ऑल डोमेन्स।
जैसे हम कहते हैं कि UPSC वाले क्या होते हैं, they are jack of all trades, मतलब आप उनको कुछ भी पूछो किसी भी टॉपिक से, उनको कुछ ना कुछ पता होता है उसके बारे में, ठीक है ना। और ये चीज़ अलग ही कॉन्फिडेंस देता है इंसान को। मैं नहीं कह रहा हूँ कि आप क्वालिफाई करो, मैं कह रहा हूँ ये प्रिपरेशन आपको कॉन्फिडेंस देगी, क्योंकि आपको क्या नहीं पता होगा फिर दुनिया के बारे में, सब कुछ पता होगा। पहले जैसे कहते थे हम UPSC का सिलेबस क्या है, तो लोग कहते थे डराने के लिए UPSC का सिलेबस है एवरीथिंग अंडर द स्काई। तो आसमान की छत के नीचे एनवायरनमेंट दिखता है, इकोनॉमी दिखता है, ज्योग्राफी दिखता है, पॉलिटी दिखता है, हिस्ट्री दिखता है, आपको जो भलाई है, साइंस है, टेक्नोलॉजी है, आंसर राइटिंग है, सोसाइटी है, इंटरनेशनल रिलेशन है, गवर्नेंस है, जो तूफान है, जो भी आसमान की छत के नीचे, वो सब पूछा जाएगा इसमें। अब तो वो भी चेंज हो गया। अब लोग डराने के लिए क्या बोलते हैं, everything under and above the sky. अभी तो आसमान की छत के ऊपर की भी चीज़ें पूछी जाती है, like there are questions from gravitational lensing, questions, questions from black holes, मतलब questions from the standard model of particle physics, questions from big bang theory, black hole collision, ठीक है ना। तो इतना कोई डिफिकल्ट नहीं होता, बट ये है कि अवेयरनेस सब चीज़ की होनी चाहिए। और जब आपको वो डेवलप हो जाती है ना एक, एक टाइम के बाद, तो वो आपको अंदर से बदल देती है। आपको जब हर एक चीज़ के बारे में एक आइडिया, रफ आइडिया हो जाता है कि देश कैसे चलता है, लोग कैसे रहते हैं, सोसाइटीज़ कैसे काम करती है, इकोनॉमी कैसे चलती है, मैं कहाँ पर हूँ, मेरी ज्योग्राफिकल लोकेशन क्या है, मेरा अतीत, मेरा ही, मेरी हिस्ट्री क्या है, सब कुछ आपको पता चल जाता है। हालांकि किसी भी एक सब्जेक्ट के बारे में इन डेप्थ नॉलेज नहीं होती। तो हम ये कहते तो है कि UPSC वाले are jack of all trades, पर साथ में ये भी कहते हैं they are ace of none, यानी उनको किसी एक सब्जेक्ट के बारे में डीप नॉलेज नहीं होती, उतना डेप्थ में अंडरस्टैंडिंग नहीं होती। लाइक एक हिस्टोरियन जिसने 30 साल हिस्ट्री पढ़ा है और एक UPSC वाला जिसने हिस्ट्री पढ़ी है, उसका आप कंपैरिजन नहीं कर सकते आपस में। वो एकेडमिक्स में उसने बहुत काम किया है हिस्ट्री वाले सब्जेक्ट में, पर हाँ हमें ये पता है कि चलो कुछ ना कुछ हम डिबेट तो कर सकते हैं, बात तो कर सकते हैं, ऐसा हुआ था, ऐसा हुआ था, एक टाइमलाइन ऑफ इवेंट तो पता होगा, ठीक है ना। ये इकोनॉमी कैसे काम करती है, एक इकोनॉमिस्ट जिसकी हार्डकोर ट्रेनिंग हुई है इकोनॉमिक्स में और एक UPSC वाला जिसने इकोनॉमी पढ़ा है, ये दोनों अलग अंडरस्टैंडिंग पे होंगे। पर हाँ एटलीस्ट उसको ये तो पता होगा कि देश की इकोनॉमी कैसे चलती है, मॉनेटरी पॉलिसी है क्या, फिस्कल पॉलिसी है क्या, बजट कैसे आता है, बजट में क्या-क्या अकाउंट्स होते हैं, हमारा इंटरनेशनल रिलेशन, इंटरनेशनल ट्रेड कैसे काम करती है, एक्सचेंज रेट कैसे बनाई जाती है, रुपए और डॉलर का जो इस वक्त एक्सचेंज रेट है, जैसे एक डॉलर आपको अस्सी रुपये में मिलता है, इस ये क्या होता है, ये एक डॉलर अस्सी रुपये कैसे तय होता है, ये भी पता चलता है। आरबीआई बैंकिंग, पूरे बैंकिंग के निज़ाम को कैसे कंट्रोल करता है, पैसा क्या होता है, आपकी जेब में जो पैसा है वो दिन ब दिन कम क्यों हो रहा है, इन्फ्लेशन टैक्स किसको कहते हैं, सीनियरेज क्या होता है, डिमोनेटाइजेशन क्या होती है, मोटा मोटा पता चल जाती है सारी चीज़ें। तो बहुत ही इंस्पायरिंग प्रिपरेशन है ये। You have to love the journey.
आपको जब अगर ये काम लगेगा तो फिर मुश्किल है। You have to love this journey because जो भी सब्जेक्ट उठेगा, अब इंशाल्लाह जब फर्स्ट से आपका ज्योग्राफी उठ रहा है जी एस वन का, तो जो भी सब्जेक्ट उठेगा इधर उसी सब्जेक्ट पे फुल ऑन फोकस करना है। जैसे मान के चलिए एक महीना ज्योग्राफी चलेगा तो एक महीना आपको सिर्फ ज्योग्राफर बन के रहना है। You don't have to think about history और इकोनॉमी। हर चीज़ अपने अपने टाइम पर उठेगी, पर जो उठाया जा रहा है फुल ऑन फोकस उस पर करना है। पहले ही लेक्चर में सर आपको किताबें देंगे या किताबों का लिस्ट I believe दिया भी होगा उन्होंने, तो वो चीज़ें लाकर you just focus on that. Map पढ़ना है, ओरिएंट ब्लैक स्वान का वो लाना है, एन सी आर टी पढ़नी है, जी सी लियोंग पढ़ना है, या माजिद पढ़नी, माजिद हुसैन पढ़ना है, डॉक्टर खुल्लर पढ़ना है, जो भी सर ने बोला, तो वो चीज़ें अकॉर्डिंगली सर के साथ, सर क्वेश्चन दे रहा है वो घर पे लिख कर लाना है। फुल ऑन फोकस करना है एक महीना ज्योग्राफी। ज्योग्राफी ख़त्म हो जाएगा तो आपकी प्रिपरेशन से ज्योग्राफी ख़त्म हो जाना चाहिए। ऐसा ख़त्म हो जाना चाहिए कि प्रीलिम्स और मेंस के जितने भी सवाल आए हैं आज तक वो सारे आपको आ जाने चाहिए। ज्योग्राफी ख़त्म हो जाएगा तो उसको साइड पर रखना है, फिर नया सब्जेक्ट आएगा, फिर फुल ऑन फोकस नए सब्जेक्ट पे करना है। ऐसे करते करते चौदह महीने में आपका पूरा UPSC का सिलेबस खत्म हो जाएगा। ठीक है, one step at a time. अब देखिए, <clears throat> let me come to the topic now, how to choose an optional. अब ये टॉपिक मैं आज आपको क्यों बता रहा हूँ, because बहुत सारी एनर्जी आपकी वेस्ट हो जाएगी इसमें। जैसे आप परसों आएंगे अब इधर, अब आपस में किसी ने ऑलरेडी, अब अभी यहाँ पर किसी ने ऑप्शनल चुना है, मतलब have you decided क्या है आपका ऑप्शन?
Political science और international relation.
P S I R. आपका खुद का सब्जेक्ट क्या है? पॉलिटिकल साइंस। अब इन्होंने चुना, may be she is coaching या she is doing the self study in that subject, और दूसरा है जिसने अभी नहीं चुना है। तो आपस में जब आप इंट्रैक्शन करोगे तो आप डर जाओगे, ठीक है ना, उसका वो भी चल रहा है, वो ऑप्शनल भी कर रही है, मैं नहीं कर रहा, ठीक है ना। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। I don't want you to waste your time. मैं जो बता रहा हूँ आपको उसको मान के चलिए आप, मोस्ट प्रोबेबली आप सबको 2024 में एग्ज़ाम देना है, उसके लिए मैं आपको टाइम स्लॉट्स दे दूंगा कि कब तक आपका कौन कौन सा चीज़ हो जाना चाहिए, ठीक है ना। तो जल्दबाजी में नहीं करना। और दूसरा क्या कर रहा है, don't you don't need to bother about that, ठीक है। हर एक की स्ट्रेटजी अलग होती है। Let me give you this कि हर एक इंसान अलग तरीके से ये एग्ज़ाम क्वालिफाई करता है, इसमें कोई एक स्ट्रेटजी नहीं है। जैसे इसने ऑप्शनल शुरू किया होगा मार्च में, कोई दूसरा करेगा जून में, तो ऐसा नहीं कि मार्च में ही शुरू करना है तो वरना नहीं हो पाएगा। हर एक, हर एक का अपना अपना सिस्टम होता है, हर एक की अपनी अपनी सलाहियत होती है, तो वो अपनी सलाहियत के हिसाब से इस प्रिपरेशन को मोल्ड करता है। लेकिन कुछ चीज़ें इस प्रिपरेशन में है जो पता होनी चाहिए, जिसके बगैर चलेगा नहीं। जैसे मॉक टेस्ट के बगैर चलेगा नहीं, सिलेबस के बगैर चलेगा नहीं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के बगैर नहीं चलेगा। ये चीज़ें सबको करनी पड़ती है, आपको भी करनी है। लेकिन कुछ चीज़ें हैं जिसको आप अपने हिसाब से मोल्ड कर सकते हो, उसमें से एक चीज़ आपका ऑप्शनल है। अब मैंने आपको ऑलरेडी एग्जाम का पैटर्न जब बताया, मैंने आपको बताया जनरल स्टडीज़ के मेंस में कितने पेपर होते हैं, शाबाश, चार पेपर होते हैं। तो हर पेपर के कितने मार्क्स? टोटल कितने हो गया? हज़ार। तो जब आप मेंस का एग्ज़ाम लिखोगे, हाँ, और एक चीज़ ये याद रखना, मैं आपको लग रहा होगा ये यहाँ पर क्या चल रहा है, सिर्फ मेंस मेंस की बात हो रही है, जब प्रीलिम्स ही क्वालिफाई नहीं होगा तो मेंस का क्या करेंगे? ये सवाल आपको आएगा दिमाग में, आपको नहीं आएगा, आपके बगल वाले को आ जाएगा। मगर मैं आपको बता रहा हूँ ये एग्ज़ाम प्रीलिम्स का नहीं है, ये एग्ज़ाम असल में मेंस का ही है। प्री अगर हो भी गया तो मेंस का क्या करोगे, ठीक है। तो मेंस का मैंने आपको प्री, प्री का आपको बताया था, इसका काम सिर्फ फिल्टर आउट करना होता है, असल जो आपका चेक होगा दैट इज़ मेंस ओनली, ठीक है। तो प्रिपरेशन आपको करनी तो है मेंस की, मेंस का दिमाग में रखकर, और मेंस की प्रिपरेशन करते करते प्री का साथ साथ चलाना है, ठीक है ना। तो मैं आपको जैसे स्लॉट्स दूंगा मैं आपको कि कब आपको मेंस ओरिएंटेड रहना है और कब आपको प्री ओरिएंटेड रहना है। प्रिपरेशन एक साथ होती है, ऐसा नहीं कि पहले मेंस का करेंगे फिर प्री का करेंगे। जैसे मैं जी एस वन में ज्योग्राफी उठा रहा हूँ, <clears throat> जी एस वन में है ना ज्योग्राफी, हिस्ट्री के साथ ज्योग्राफी उठा, परसों आपका ज्योग्राफी उठेगा, तो जी एस वन वाला ज्योग्राफी सारा कवर होगा, साथ में यही ज्योग्राफी जो प्रीलिम्स का भी होता है ये साथ साथ होगा, ये एक साथ दोनों की प्रिपरेशन होती है। ऐसा नहीं कि पहले मेंस का कराएंगे फिर प्री का कराएंगे, ऐसा कुछ नहीं होता। अब ज्योग्राफी पढ़ रहे हो दोनों के हिसाब से पढ़ना है। हाँ, प्रिपरेशन में कभी ओरिएंटेशन बदलना पड़ता है। जैसे अभी पूरा आपके पास एक डेढ़ साल है, तो अभी आपको थोड़ा आंसर राइटिंग पे फोकस करना चाहिए। एमसीक्यू पे ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है जितना आप आंसर राइटिंग पे फोकस, बिकॉज आंसर राइटिंग में टाइम लगता है डेवलप करने में। जैसे ही आप एग्जाम के करीब आने लगोगे, अब एग्जाम में सिर्फ चार पाँच महीने बाकी है, तब जाके एमसीक्यू की प्रैक्टिस शुरू हो जाती है। तो वहाँ फिर आपका अप्रोच बदल जाता है एग्जाम को देखने का, तो वो मैं बता दूंगा आपको। तो शॉर्ट में जनरल स्टडीज़ के टोटल हज़ार मार्क्स है, और अगर ऑप्शनल की बात करें तो ऑप्शनल के कितने मार्क्स हैं? ढाई सौ, ढाई सौ, तो टोटल कितना हो गया? पाँच सौ मार्क्स। ये देखकर it is a misleading figure, ये देखकर आपको लग रहा होगा क्योंकि जीएस के हज़ार मार्क्स है तो जनरल स्टडीज़ में एक ज़्यादा सलाहियत है कि वो आपको इस सीमा रेखा के आगे पहुंचा सकता है और आपको सिलेक्शन दिला सकता है। और इसमें क्योंकि पाँच सौ ही मार्क्स है तो इसमें बहुत कम ऐसा स्कोप होगा कि हमें सिलेक्शन मिलेगा। पर मैं आपको बता रहा हूँ जनरल स्टडीज़ उतना ज़्यादा मैटर नहीं कर पाएगा, उतना ज़्यादा आपको वो आगे मान के चलिए कट ऑफ के ऊपर नहीं ले जा पाएगा जितना ऑप्शनल में सलाहियत है कि वो आपको ऊपर उठा सके, ठीक है। ऐसा क्यों है? जनरल स्टडीज़ में जब आप हिसाब निकालते हो, आपको हज़ार मार्क्स में लिखना है हज़ार मार्क्स। हज़ार मार्क्स में अगर देखा जाए लोगों को आमतौर पर कितने मार्क्स मिलते हैं, तो मैंने एक लिस्ट निकाला है स्टूडेंट्स का पिछले दस साल में। <clears throat> अगर देखा जाए तो जनरल स्टडीज़ में जीएस में टॉपर्स का मैं लिस्ट बता रहा हूँ आपको जो यूपीएससी के टॉपर रहे हैं। जनरल स्टडीज़ में पिछले in in the last decade In the last decade general studies में आउट ऑफ थाउजेंड मार्क्स आमतौर पर देखा गया है toppers have had marks between 475 to 525, इसके अराउंड इनके मार्क्स होते हैं टॉपर्स के, यूपीएससी का जो टॉपर होता है। तो अक्रॉस ऑल जीएस के पेपर्स चार के चार वो सब मिलाएंगे तो आपको टोटल अराउंड 50% मार्क्स मिलेंगे। ये टॉपर की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, हज़ार में से अराउंड 500 मार्क्स मिलेंगे आपको। तो ये जनरल स्टडीज़ का ट्रेंड है। अब ऐसा नहीं है कि आप कोई तुर्रम खान है और आप कोई एल्बर्ट आइंस्टाइन है कि आप उसमें 700 मार्क्स ले पाएंगे, ऐसा नहीं होता है, नहीं हो पाएगा। ये जो ट्रेंड है वो ट्रेंड है, ठीक है। यूपीएससी नॉर्मलाइजेशन करता है, मॉडरेशन करता है, आपको 600 भी मार्क्स नहीं आएंगे कभी। आप कितने भी जीनियस क्यों ना हो, आपको 700 मार्क्स नहीं आएंगे, बिकॉज यूपीएससी नहीं देता है वो मार्क्स। अगर आपने अच्छा भी पेपर किया होगा ना तब भी नहीं देगा, ठीक है। वो नॉर्मलाइजेशन का सिस्टम बनाया उन्होंने, वो नहीं देते ज़्यादा मार्क्स किसी को, उसी तरीके से चेकिंग होती है उसकी। तो आपका जनरल स्टडीज़ का 50% के अराउंड आपका कट ऑफ रहता है टॉपर्स का। लेकिन अगर आप यही चीज़ ऑप्शनल में देखोगे तो ऑप्शनल में टोटल कितने में से मार्क्स है? 500 में से मार्क्स है। तो 500 में से इन द लास्ट डेकेड आमतौर पर the score of the UPSC toppers have ranged from 350 to 370, इतने भी मार्क्स आ जाते हैं किसी को, टॉपर जो होता है अपने सब्जेक्ट का। अगर आप हिसाब लगाओगे 350 to 370, it will be around 70% marks, 70% marks. ये क्या मैं आपको डेटा दे रहा हूँ या नहीं, इधर आपको समझ आ रही, आ रही है चीज़। मैं कितना भी क्यों ना हाथ पैर मार लूँ, मैं 50% के ऊपर जीएस में उठ ही नहीं सकता हूँ। It is not possible. Exam का डिज़ाइन और एग्जाम का इवैल्यूएशन इस तरीके से किया जाता है, आपको 50% से ज़्यादा मार्क्स जनरल स्टडीज़ में नहीं मिलने चाहिए। ये एग्जाम का तरीका है कंडक्ट कराने का और इवैल्यूएट कराने का। आपको लगभग हर जीएस के पेपर में 20-20 क्वेश्चन लिखने हैं, 10 मार्क्स वाले और 15 मार्क्स वाले। आपने अगर 20 के 20 100% करेक्ट आंसर लिखे तब भी आपको 50% ही मिलेंगे, ठीक है ना। सो इट्स नॉट पॉसिबल कि आप पूरा कर पाएंगे और वो नहीं देते मार्क्स। सेकेंडली, ऑप्शनल में आपको क्लियर कट दिख रहा है कि ऑप्शनल में there is a high tendency कि आप एक्स्ट्रा मार्क्स ला सको, और ये जो 20% का डिफरेंस है, ये इतना बड़ा डिफरेंस है कि ये आपको सिलेक्शन में ला सकता है और निकाल सकता है। तो यहीं, यहीं पर आपको जैसे मैंने ई टू ओ टू आपको बताया था, यहाँ पर मैं ऑप्शनल की आपको वेटेज बता रहा हूँ कि ऑप्शनल में there is a tendency that you can score good, you can score good, और ऑप्शनल आपको उठाकर लगा सकता है इसमें, अ, सिलेक्शन में। बहुत बार ऐसा हुआ है, जैसे आपके यहाँ टीचर भी है, ऑलमोस्ट सारे के सारे ही एक गलती जो मेजॉरिटी टीचर्स से यहाँ हुई है वो थी ऑप्शनल वाली, ठीक है। तो जनरल स्टडीज़ में सबका ही जनरल स्टडीज़ ठीक ठाक ही होता है, सबने पढ़ा है तो दो साल दिया आपने तो पढ़ लिया। मसला होता है जैसे ऑप्शनल्स का। मैंने अपना पहला ऑप्शनल, जैसे मैंने पहला मेंस लिखा, दैट वाज इकोनॉमी, बिकॉज मेरा इकोनॉमिक्स बहुत अजीज़ सब्जेक्ट है तो मुझे वही आता है, मज़ा मज़ा भी आता है उसमें। तो क्योंकि मैं छोटा था, मैंने किसी से पूछा नहीं, मुझे लगा कि इंटरेस्ट के बेसिस पे ही ऑप्शनल लेना चाहिए। तो मेरा इकोनॉमिक्स में इतना ज़्यादा इंटरेस्ट था कि बिकॉज ऑफ माई टीचर, उनका मुझे जिन्होंने मुझे पढ़ाया, तो उनकी वजह से मुझे लगा कि मुझे जो इकोनॉमिक्स ही दिखता है पूरा, और जीएस का इकोनॉमिक्स मुझे इतना पसंद था, मुझे लगा कि यही होगा ऑप्शनल में भी, क्योंकि इकोनॉमिक्स बेसिकली मैंने पढ़ा नहीं था, लाइक कोर इकोनॉमिक्स था, सब्जेक्ट नहीं था मेरा। तो मैंने बिना वो सोचे समझे इकोनॉमिक्स का ऑप्शनल उठाया और मैंने मेंस लिखने गया मैं, और फिर जाके मुझे पता चला कि ये वो चीज़ नहीं है, it's, it's a big journey, आपको ऑप्शनल के लिए बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ता है, ठीक है। तो देन आई वी रियलाइज कि भाई अच्छा स्कोर, हालांकि मैं कर, कर, कर पा रहा था पेपर में सारा, सारा कर पा रहा था, पर स्कोर नहीं हो रहा था, ठीक है। यही होता है ऐसे लॉ वालों के साथ, जिनका लॉ होता है ऑप्शनल, वो कर पाते हैं, पूरा पूरा पेपर करते हैं। जैसे आपके कल आपका हिस्ट्री हुआ था ना, हिस्ट्री कब हुआ था आपका? पहले दिन। तो फहद, फहद सर का उनका लॉ ऑप्शनल था पहले, तो उनका हर बार लाइक लॉ की वजह से स्कोर नहीं होता था। लॉ पढ़ा उन्होंने, बहुत अच्छे से पढ़ा तो कर पाते थे, पेपर करते थे लेकिन स्कोर नहीं होता था। अब लास्ट बार उनका फिर उन्होंने ऑप्शनल चेंज करके हिस्ट्री लिया, तो हिस्ट्री में क्वालिफाई हुआ उनको, दो बार इंटरव्यू दिया उन्होंने हिस्ट्री के बेसिस पे, ठीक है ना। तो ये मामला हो जाता है, ऑप्शनल का मसला हो जाता है। जीएस ऑलमोस्ट सबका सेम ही होता है, ऑप्शनल बहुत ही ध्यान से चुनना पड़ता है बिकॉज ये बीस परसेंट का बहुत डिफरेंस है। नाउ सी, <clears throat> आपको इधर तो पहले मैंने इंपॉर्टेंस बता दी कि ऑप्शनल में how can you score well. अब सवाल ये है कि आपको कौन सा क्राइटेरिया दिमाग में रखना है before you choose an optional, और मैं जो क्राइटेरियाज आपको दूंगा उसी ऑर्डर में वो क्राइटेरियाज को आपको इंपॉर्टेंस देनी है, क्योंकि मैं आप लोगों को नहीं जानता, मुझे आप लोगों की सलाहियत नहीं पता, वो तो बाद में पता चलेगा जब आपके साथ एक दो महीने हो जाएंगे, तब मुझे पता चलेगा कि आप, आपके लिए ऑप्शनल कौन सा बेहतर है। फ़िलहाल के लिए आप अपने आप को बेहतर जानते हो, तो I will not be telling you कि to choose a particular optional. मैं आपको क्राइटेरिया दूंगा, घर पे जाके अपने बारे में सोचो कि आप में कौन कौन सी सलाहियत है और आप कौन सा ऑप्शनल कर सकते हो, और ये क्राइटेरिया आपके इसी ऑर्डर में इंपॉर्टेंस देनी है आपको इन क्राइटेरियाज को। पहला जो इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है ऑप्शनल चुनने का, दैट इज़ स्कोरेबिलिटी।
स्कोरेबिलिटी। मैं यहाँ पर पहला क्राइटेरिया रख ही नहीं रहा इंटरेस्ट को। इंटरेस्ट बहुत बाद में आता है कि आपको सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है या नहीं है। फॉर एग्जाम्पल आपको किसी को यहाँ पर इंटरेस्ट होगा कन्नड़ में, जो <clears throat> कन्नड़ होता है ना, कोई लैंग्वेज का, लिटरेचर का पेपर, आपको इंटरेस्ट है अरबिक में और मुझे अरबिक में इंटरेस्ट है, मुझे वही लेना है, तो इंटरेस्ट तो छोड़ो आप, वो तो बात की बात है। आपको पहला चीज़ जो देखना है that is स्कोरेबिलिटी। तो scorability would be your first criteria कि कौन सा ऑप्शनल कितना स्कोर आपको दे सकता है। Now see, I will give you some of the examples. It was back in nineteen nineties जहाँ पर लोग बहुत ज़्यादा साइकोलॉजी वाला ऑप्शनल लेते थे। साइकोलॉजी, इतना लोग साइकोलॉजी लेते थे कि अगर टोटल UPSC में 700 सीट्स थी, 700 में से 350 लोगों का साइकोलॉजी ऑप्शनल होता था। ये लगभग आज से 20 साल पुरानी बात है, 20-25 साल पुरानी। साइकोलॉजी की तरफ सबको हो गया था, psychology psychology psychology. Why? Because उन दिनों साइकोलॉजी का अच्छा स्कोर मिल जाता था UPSC में। फिर UPSC ने 2004-5 में मामला बिगाड़ दिया, चेंज कर लिया। 4-5 के अराउंड, नहीं उसके बाद ही साइकोलॉजी से हटकर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन बहुत पॉपुलर हुआ उन दिनों। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, तो लोग पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ जाने लगे। मेजॉरिटी बच्चे सिलेक्ट भी हो रहे थे पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से। लेकिन अब पिछले 10-15 सालों में, पिछले एक डेकेड में, ये अब शिफ्ट हो चुका है किसकी तरफ? एंथ्रोपोलॉजी की तरफ। अब आप देखेंगे केएस में इतना एंथ्रोपोलॉजी लोग लेते हैं कि कश्मीर एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज को आज हम कश्मीर एंथ्रोपोलॉजी सर्विसेज भी बोलते हैं। इतना लोग एंथ्रोपोलॉजी की तरफ जा रहे हैं। वाई? बिकॉज एंथ्रोपोलॉजी लोग पागल नहीं हैं, बच्चे पागल नहीं हैं। जैसे लास्ट हमारा इंटरव्यू था, पैंसठ बच्चों का इंटरव्यू किया हमने, उसमें से आपका मेजॉरिटी बच्चे जिनका एंथ्रोपोलॉजी था और कुछ ज्योग्राफी वगैरह पी एस I R वाले, उनका सिलेक्शन हुआ। जिनने कुछ अलग टाइप के ऑप्शनल लिए थे, बहुत सारे बच्चों का नहीं हुआ सिलेक्शन। जैसे एक बच्चा था जिसने केमिस्ट्री लिया था, वो एक वाहिद बच्चा था, सूरज नाम का, जम्मू से था, तो उसे केमिस्ट्री लिया, he was the only person who was good enough to qualify mains in chemistry. और उसका इतना अच्छा केमिस्ट्री था, जब मैंने उसका इंटरव्यू किया तो ही वाज लाइक कि सर मुझे केमिस्ट्री में I don't even need to revise, मुझे इतना chemistry tip of the tongue याद है। उसे मेंस में मेंस क्वालिफाई किया केमिस्ट्री पर, इंटरव्यू दिया, गिर गया वो, बिकॉज केमिस्ट्री में अच्छा स्कोर नहीं कर पाया वो। उसके कंपैरिजन में उसकी लेवल का दूसरा इंसान नहीं था जिसने एंथ्रोपोलॉजी लिया था, पर उसने क्वालिफाई किया, बिकॉज यही बीस पंद्रह बीस परसेंट का फ़र्क होता है उसमें। तो हर एक सब्जेक्ट एक समान नहीं होता, कभी कोई ज़्यादा स्कोर कर पाता है, कभी कोई ज़्यादा स्कोर नहीं कर पाता, ये पैटर्न्स आते रहते हैं। अब पिछले कुछ टाइम से एंथ्रोपोलॉजी अच्छा कर रहा है, तो ये कब तक चलेगा हमें पता नहीं है। हिस्ट्री ये बोलती है कि ये चीज़ बदलती है, कल को कोई और चीज़ आ सकती है। जैसे ज्योग्राफी अभी धीरे धीरे पॉपुलर हो रहा है, ठीक है ना, तो ज्योग्राफी से UPSC में इस बारी सबसे ज़्यादा सिलेक्शंस हुई है। तो you can see like geography is taking over now, ठीक है। तो PSIR लोगों का ध्यान जा रहा है PSIR की तरफ, तो उसमें भी अच्छी खासी सिलेक्शंस हो रही है। तो अब एंथ्रोपोलॉजी थोड़ा बैक फुट पे जा रहा है धीरे धीरे, तो ये चीज़ चेंज होगी, कल को भी चेंज होगी। सारे सब्जेक्ट एक बराबर नहीं होते हैं, तो ये समझना है आपको अच्छे तरीके से कि स्कोरेबिलिटी अभी किस सब्जेक्ट में है। तो आप ये कैसे पता करेंगे कि स्कोरेबिलिटी किस सब्जेक्ट में है? जिस साल भी आप एग्ज़ाम देने जाओगे, मान के चलिए आप 2025 में एग्ज़ाम देने जा रहे हो, उस टाइम ऑप्शनल चुनने से पहले to get an idea of scorability आप क्या करेंगे, लास्ट फाइव टू सिक्स इयर्स के आप टॉपर्स के टॉपर्स के आप निकालेंगे ऑप्शनल्स के, उनका स्कोर कितना रहा है। उसी से आपको पता चलेगा कि कौन सा ऑप्शनल अच्छा परफॉर्म कर रहा है। जैसे आपने PSIR के ऑप्शनल निकाले, PSIR का कितना स्कोर हुआ है पिछले पाँच छः सालों में, एंथ्रोपोलॉजी का कितना स्कोर हुआ है पिछले पाँच पाँच छः सालों में, ज्योग्राफी का कितना स्कोर हो रहा है पिछले पाँच छः सालों में। कुछ ऑप्शंस आपको मिलेंगे जहाँ पर आपको पता चलेगा ऑन एन एवरेज 280 से ऊपर कोई उठता ही नहीं है। दूसरा ऑप्शन मिलेगा आपको ऑन एन एवरेज 330, टॉपर्स के 330 के ऊपर आए, तो आपको पता चलेगा ये वाला ऑप्शनल अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है, ये वाला ऑप्शन अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तो स्कोरेबिलिटी का कॉन्सेप्ट ऐसे ही पता चलता है। तो you have to get the marks of the toppers from in last five to six years, that will give an idea कौन सा ऑप्शनल इज बेटर परफॉर्मिंग, ठीक है ना। I will give you some optionals, तो वो उस बेसिस पे भी यू कैन सिलेक्ट इट. <clears throat> तो scorability is the first criteria कि आप क्यों कोई ऑप्शनल चूज करोगे। सेकंड इज एबिलिटीज. एबिलिटीज ये सेकंड नंबर पे इज द रीजन कि आप अपना ऑप्शनल कैसे चुनोगे। एबिलिटीज यानी आपकी खुद की एबिलिटी है, ठीक है, आपकी खुद की रुचि, आपका खुद का एबिलिटी कितना है। For example there is a person, ये बचपन से इसको अपने बारे में पता है कि आप इसको बचपन में इसने अच्छा अच्छा आंसर लिखता था, ऐसे कंपटीशन में ऐसे लिखता था, अखबारों में कभी अपना आर्टिकल लिखता था, तो इसको लिखना अच्छा आता है और ये इसको अपने बारे में पता है। आपको अपने बारे में पता होती है, कोई होता है कि जिसको नाबकार होता है उसको अच्छा लिखना नहीं आता, लेकिन वो डायग्राम वायग्राम अच्छी बनाता है, वो फ्लो चार्ट्स से काम चला सक-, काम चला लेता है। तो कोई टेक्निकल बैकग्राउंड वाला होता है उसको टेक्निकल चीज़ें ज़्यादा समझ आती हैं, कोई सब्जेक्टिव टाइप का इंसान होता है उसको ह्यूमैनिटीज़ में ज़्यादा मज़ा आता है। आप खुद कैसे हो, ये सेकंड क्राइटेरिया बनेगा आपका। अगर आपका ये है हिसाब कि आप अच्छे आंसर्स लिख पाते हो, आपके पास अच्छे लैंग्वेज के स्किल्स है, अगर आपके पास अच्छा वोकैब, अच्छी अच्छी अंडरस्टैंडिंग है चीज़ें लिखने की, चीज़ों को एक्सप्लेन करने की, तो आपके, आपका जो ऑप्शनल होना चाहिए वो ह्यूमैनिटीज़ टाइप का ऑप्शनल होना चाहिए, जहाँ पर आप अच्छा कर सकते हो। लेकिन अगर आप अच्छे नहीं हो आंसर राइटिंग में, आपको नहीं लग रहा कि मुझसे आंसर राइटिंग मेरे बस की बात नहीं है, आपके पास अच्छे लैंग्वेज के स्किल्स नहीं है, कम्युनिकेशन स्किल्स नहीं है, आप पुट अक्रॉस नहीं कर पाते आपके दिमाग में जो चलता है, आपके पास अच्छा तरीका नहीं है चीज़ों को लिखने का। जैसे लास्ट ईयर हम एक, जब मेंस का टेस्ट सीरीज चल रहा था तो वो कुछ बीस पच्चीस बच्चे थे, उसमें से there was this girl Srinagar से ही, उसको उतनी अंडरस्टैंडिंग नहीं थी कॉन्सेप्ट्स की, लाइक कॉन्सेप्ट्स उसके क्लियर नहीं थे। उसका प्री तो क्वालिफाई हुआ था, मेंस में ट्वेंटी क्वेश्चंस हमने पेपर में रखे थे तो ट्वेंटी के ट्वेंटी लिखती थी वो, और आई स्वेयर टू गॉड उसकी अंडरस्टैंडिंग उन कॉन्सेप्ट्स की अच्छी नहीं थी, पर उसका लैंग्वेज का स्किल इतना पावरफुल था कि वो जब तुक्का भी मारती थी किसी चीज़ को एक्सप्लेन करने का, वो सही बैठता था उसको। So I remember I gave I had given a question in that mains test series that was regarding public private partnership. एक इन्वेस्टमेंट का मॉडल है जहाँ पर गवर्नमेंट और प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स मिलकर कोई इंफ्रास्ट्रक्चर, कोई सड़क वड़क बनाते हैं। उसका एक क्वेश्चन डाला था रोड इंफ्रास्ट्रक्चर पे, और उसने वो अटेम्प्ट किया था क्वेश्चन, और जैसे मैं पढ़ रहा था मैंने, मुझे ठीक आंसर मुझे ठीक लगा, फिर मुझे थोड़ा, मैंने कहा मैं चलो एक और बार पढ़ता, तो मैंने एक और बार पढ़ा, फिर मैंने दो तीन बार जब आंसर पढ़ा तो मुझे पता चला कि like she does not really understand कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप क्या होता है और ये रोड इंफ्रास्ट्रक्चर में कैसे इसमें हेल्प कर सकता है, बिकॉज मुझे लगा कि थोड़ी बहुत डिफरेंस है, उसको समझ नहीं आई ये पूरी ये concept. Then I called her, फिर मैंने उसको बुलाया कि जब हमारा एनालिसिस हुआ, मैंने आपको बोला आपकी सच में पढ़ा था ये टॉपिक? उसने बोला नहीं। तो उसने जैसे भी आंसर लिखा वो खुद से सोच कर लिखा कि पब्लिक है तो गवर्नमेंट होगा, प्राइवेट है तो प्राइवेट होगा, तो पार्टनरशिप कर रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहे हैं, तो उसमें खुद बनाया उसने आंसर। तो उसने पढ़ा नहीं था वो, पर उसके पास रिमार्केबल लैंग्वेज के स्किल्स थे। तो उसके लिए एक अच्छा ऑप्शनल है ह्यूमैनिटीज़ वाला ऑप्शनल। कोई दूसरा होता है जो जिसको पता भी होगा ना फिर भी वो अच्छा नहीं लिखेगा। कोई होता है ना जैसे बोलते हैं तम छुन तगान रथ रथ खालुन क्या, मतलब क्या हो गया कि आप अच्छा काम कर रहे हो पर आपकी ज़बान गंदी है या आप, आपकी शक्ल अच्छी नहीं है, तो आप, आपने जो बनाया वो मज़ा नहीं आया उसमें। काम तो आपने बहुत अच्छा किया था पर जो पोर्ट्रे किया, जो प्रेजेंटेशन की, जो केक बनाया वो इतना वाहियात था कि मज़ा नहीं आया खाने में। ठीक है, तो मेहनत तो पूरी की थी केक बनाने में। तो जिसको वो नहीं आता उसको एक टेक्निकल टाइप का ऑप्शनल लेना चाहिए। जैसे ज्योग्राफी है, ज्योग्राफी जैसा ऑप्शनल क्या है? ज्योग्राफी ऐसा ऑप्शनल है जिसमें आपको उतने कमाल के आंसर राइटिंग के स्किल्स नहीं चाहिए।
आप अगर डायग्राम अच्छा बनाते हो, मैप अच्छा बनाते हो, फ्लो चार्ट्स अच्छा बनाते हो और आपके पास कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी है, आप अच्छा उसमें स्कोर कर सकते हो। तो दिस इज़ द डिफरेंस। ये आपको ही पता है कि आप कैसे इंसान हो, and based on your own abilities you have to select an optional. अगर आप ह्यूमैनिटीज़ वाला ऑप्शनल लेना चाहते हो so you can go for anthropology. अगर आपके पास you know you have a good language and these answer writing skills, you can go for anthro, you can go for P S I R, you can go for socio. आप इन ऑप्शनल्स में जा सकते हो। इनके नीचे अगर आप, आपको लग रहा है कि नहीं ये नहीं, तो कुछ और ऑप्शनल्स भी है, लाइक हिस्ट्री है, ठीक है, लॉ है, लेकिन उतना स्कोरिंग नहीं रहता ये, ठीक है, ये थोड़े कम स्कोरिंग रहते हैं, यह ज़्यादा स्कोरिंग रहते हैं। और यहाँ पर अगर ज्योग्राफी <clears throat> आपका टेक्निकल पोर्शन है तो आप ज्योग्राफी ले सकते हैं। किसी का फिजिक्स बहुत स्ट्रांग होता है या मैथमेटिक्स काफ़ी स्ट्रांग होता है, वो मैथमेटिक्स फिजिक्स भी ले सकता है। हालांकि, हालांकि ये सब्जेक्ट्स में उसी को लेने चाहिए जिसका बहुत तगड़ा सब्जेक्ट है ये, जिसने अपना मास्टर्स वास्टर्स इसी में किया है, वही ये बंदे ले, वही ले सकते हैं मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स, ठीक है। और उनमें उसमें आंसर राइटिंग का ज़्यादा रोल नहीं रहता है, इनमें आंसर राइटिंग का बहुत रोल रहता है। तो you have to figure out yourself कि आप कौन सी कैटेगरी में लाई करते हो। अब देखो मैथमेटिक्स की मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ। मैथमेटिक्स में दो पेपर होंगे आपको, paper one and paper two. Total कितने मार्क्स? 500। अब मैथमेटिक्स तो ऐसा क्वेश्चन है कि आपको इक्वेशन आई, या तो आपको आता है या तो आपको नहीं आता। ऐसा तो नहीं है कि इसमें 10-15 आंसर है, आंसर तो एक ही होता है मैथमेटिक्स में। या तो you figure out, आपको सॉल्व करना है, क्वेश्चन दिया उसको सॉल्व करना, सोल्यूशन ढूंढना है। तो सोल्यूशन तो अगर आप अच्छे मैथमेटिशियन हो, आप तो 500 में से 500 लेकर आ सकते हो, है कि नहीं? टेंथ क्लास में जब भी आप अच्छा, जो अच्छे पढ़ते थे, मैथ में 100 में से 100 होते थे, लेकिन इंग्लिश में कभी भी 100 में से 100 नहीं आते हैं। ये सब्जेक्ट और सब्जेक्ट में फ़र्क है, ठीक है। तो मैथमेटिक्स जिसका बहुत अच्छा है वो 500 में से 500 भी ला सकता है फिर, अगर उसने सारे ही सवाल कर लिया। पर ऐसा पॉसिबल नहीं है, यूपीएससी ऐसा होने नहीं देता है कि वो किसी एक ऑप्शनल को अन, you know, इतनी ज़्यादा एडवांटेज नहीं देना चाहता कि वो भाई 500 में से 500 कर ले और दूसरा हिस्ट्री वाला 500 में से 250 भी ना कर पाए। तो उन्होंने क्या किया है मैथमेटिक्स वाले ऑप्शनल में कि उन्होंने आपको 20 क्वेश्चन तो दिए हैं और आप 20 क्वेश्चन के 20 क्वेश्चन अगर आपने ठीक कर लिए, करेक्ट कर लिए, तो आपको टेक्निकली 500 में से 500 आ जानी चाहिए। पर नहीं, उन्होंने ये 20 क्वेश्चन इतने लेंथी बनाए हैं कि सवाल ही पैदा नहीं होता है कि आप 20 क्वेश्चन कभी कर भी पाओगे।
तो शॉर्ट में टेक्निकली आप नीचे ही रहोगे मैथमेटिक्स लेकर भी। अगर आपको सारा भी आता है, आप 20 में से 20 नहीं करोगे, बिकॉज टू लेंथी पेपर, ठीक है, जिसकी वजह से आपका स्कोर वही हो जाएगा, 500 में से 320, 330, उसी में रहोगे आप। वो बहुत ही क्लियरली डिफाइंड चीज़ें होती है कि किसी एक ऑप्शनल को ज़्यादा फ़ायदा ना मिले, ठीक है ना। कभी यहाँ पहले होता था 2018 से पहले उर्दू वाले बच्चे, उन दिनों 600 में से मार्क्स होते थे। उर्दू वाले बच्चे, मुझे पूरा याद है, ऐसे एक, एक मेम, एक jkpsc के एक मेंबर की, देयर वाज दिस, अब जो भी है उनका एक, एक स्टूडेंट थी, तो उसको 600 में से 555 मार्क्स मिले और just on the basis of Urdu literature उसने क्वालिफाई किया। हालांकि जीएस में she had like basic marks, तो उर्दू में 600 में से 555, ये हालत थी पहले। लेकिन आज ऐसी हालत नहीं है, आज स्केलिंग होता है, यानी आपको पता है like this is the highest marks, इससे ज़्यादा किसी को नहीं मिलेंगे। उसमें फिर मॉडरेशन भी होता है, मॉडरेशन UPSC करता है कि भाई अगर फॉर एग्जांपल किसी एग्जामिनर ने किसी ऑप्शनल में ज़्यादा मार्क्स दिए हैं, 5-10 ज़्यादा, बिकॉज ऐसा होता है कि जिसके पास आपका पेपर गया, कभी वो इंसान लीनियंट चेकर होता है तो वो ज़्यादा मार्क्स देता है, कोई होता है जो हार्ड कोर चेकर होता है वो कम मार्क्स देता है। तो UPSC वाला जो चेयरमैन होता है फिर, या जो हेड आपका एग्जामिनर होता है, वो क्या करता है, वो देखता है कि ये जैसे इस बंदे ने हर एक पेपर में कम मार्क्स दिए, इस बंदे ने हर एक पेपर में ज़्यादा मार्क्स दिए, तो वो फिर उसको मॉडरेट करता है, इसका थोड़ा बढ़ाएगा, इसका थोड़ा कम करेगा, उसकी मॉडरेशन करता है, ठीक है ना। ये मॉडरेशन UPSC में होती है। हाँ, jkpsc के लेवल पे नॉर्मलाइजेशन होती है, लाइक स्केलिंग होती है, आप हर में हर एक ऑप्शनल को एक बराबर मार्क्स मिलते हैं ऑलमोस्ट, लेकिन कुछ 10-15 मार्क्स, 20 मार्क्स, 25 मार्क्स का डिफरेंस रहता है। तो second thing that you have to focus is abilities. आपकी एबिलिटी कौन सी है उस बेसिस पे you have to figure out आपके लिए बेहतर ऑप्शनल कौन होगा। नंबर 3, <clears throat> तीसरा इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया, अब जाके आपका इंटरेस्ट आता है, यहां पर आपका इंटरेस्ट आता है। तो पहले अपने आप से पूछिए कि आपकी एबिलिटी क्या है, स्कोरेबिलिटी क्या है, फाइनली आप अपने बारे में इंटरेस्ट देखिए। और याद रहे, अगर आपका इंटरेस्ट पहली दो कंडीशंस के खिलाफ है तो अपने इंटरेस्ट को फॉलो मत करो। मैं फिर से बोल रहा हूँ, अगर आपका इंटरेस्ट पहली दो कंडीशंस के खिलाफ है तो आपको अपना इंटरेस्ट फॉलो नहीं करना चाहिए। मेयर इंटरेस्ट के बेसिस पे ऑप्शनल नहीं चुनना चाहिए, बिकॉज वो आपको पिटा देता है फिर, ठीक है। आपको किसी सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है, फॉर आप मुझे बोलोगे सर मुझे फिलोसफी में बहुत इंटरेस्ट है तो मैं फिलोसफी लूँगा, आपको लगेगा यू नो इसमें वही फिलो, हम तो है ही कश्मीरी तो है ही बॉर्न फिलोसोफर्स हैं हम, है ना। आपको लगेगा मैं फिलोसोफर, मुझे फिलोसफी करनी है, मुझे मज़ा आता है। और जब आप एग्ज़ाम लिखोगे फिर आपको फिलोसफी ही, तो ज़िंदगी उसी फिलोसफी में गुजारनी है। तो ऐसा नहीं करना है, लाइक इंटरेस्ट के बेसिस पे सिर्फ नहीं लेना चाहिए। आपका ऑप्शनल पहले इन दो को दिमाग में रखा, उसके बाद अगर आपकी किस्मत में था कि आपने जो सब्जेक्ट स्कोरेबिलिटी के हिसाब से चुना, ऐसे ज्योग्राफी, आपकी एबिलिटी भी ज्योग्राफी टाइप की थी और आपका इंटरेस्ट भी ज्योग्राफी टाइप का था, ये हो गया गोल्डन रेशियो। ये तो गोल्डन डेडली कॉम्बिनेशन है कि जो स्कोर में, जो जिसका अच्छा स्कोर हो रहा है, जिसमें आपकी एबिलिटी है और जिसमें आपका इंटरेस्ट है, ये तीनों चीज़ें आपको मिल रही है। तो ये तो बहुत लकी लोग होते हैं जिनका ऐसा होता है, ठीक है। तो इंटरेस्ट के बेसिस पे आप फिर तीसरे नंबर पे सोच सकते हो कि मेरा इंटरेस्ट किस में है, ठीक है। तो इंटरेस्ट किस, किस में, जैसे कैसे पता चलेगा? अब बहुत लोगों का तो ये भी होता है कि सर हमें खुद नहीं पता कि हमारा इंटरेस्ट किस में है, और कभी तो ऐसा भी है कि हमें एक इंसान में इंटरेस्ट नहीं है, हमें मल्टीपल इंसानों में एक साथ इंटरेस्ट है। बिल्कुल ऐसे ही ऑप्शनल में भी आपको मल्टीपल ऑप्शनल्स में एक साथ इंटरेस्ट होता है। तो उसकी बेसिकली आइडिया यही होता है कि आपको वो ऑप्शनल पढ़ने पड़ेंगे फिर। तो क्या करना, फॉर एग्जांपल आपको जैसे आप जनरल स्टडीज़ पढ़ रहे हैं तो आपको लगेगा ज्योग्राफी में मेरा इंटरेस्ट बढ़ रहा है, ठीक है। आपको लगेगा आ, मेरा इंटरेस्ट सो, सोसाइटी में, सोशियोलॉजी में मेरा इंटरेस्ट बढ़ रहा है। आपको लगेगा पॉलिटी में मेरा इंटरेस्ट बढ़ रहा है, ठीक है। तो ये तीन ऑप्शनल्स में आपको इंटरेस्ट है। और ऐसा होगा लाइक क्योंकि इसमें बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं, कुछ सब्जेक्ट्स आपको गंदे लगेंगे, कुछ सब्जेक्ट्स आपको अच्छे लगेंगे। कभी कभार ये टीचर की वजह से भी हो जाता है, टीचर अच्छा आ गया तो सब्जेक्ट मज़ा आएगा, टीचर अच्छा नहीं आया तो सब्जेक्ट में मज़ा नहीं आएगा। कभी कभार इंसान को खुद को जेनेटिक होता है वो, ठीक है ना, कि उसको हिस्ट्री नहीं आएगा समझ, आप उसको कितना भी समझाओ। जो टेक्निकल बैकग्राउंड वाले होते हैं उनको मज़ा नहीं आता हिस्ट्री में, जो ह्यूमैनिटीज़ वाले होते हैं उनको मज़ा नहीं आता टेक्नोलॉजी में। तो ये चीज़ें होती है, आपको एक सब्जेक्ट, सारे सब्जेक्ट्स में एक जैसा इंटरेस्ट डेवलप नहीं होगा। तो इन इन में आपको लगा कि मेरा इंटरेस्ट डेवलप हो रहा है, मुझे मज़ा आ रहा है ये पढ़ने में, मैं जब ये पढ़ता हूँ तो मैं मैं क्यूरियस होता हूँ कि और क्या होगा, और क्या होगा, तो मैं और मल्टीपल किताबें खोलना चाहता हूँ। आप क्या करेंगे, जैसे तीन सब्जेक्ट्स का इंटरेस्ट डेवलप हो रहा है आपको, तीन सब्जेक्ट्स में पहले आप देखेंगे स्कोरेबिलिटी और अपनी खुद की एबिलिटी। चलो आपने ये दोनों भी फाइनलाइज कर लिए, तब भी आपको तीन सब्जेक्ट्स में इंटरेस्ट है, तो आप क्या उठाएंगे, इसका सिलेबस, इसका सिलेबस और इसका सिलेबस। आप सिलेबस को अच्छे तरीके से पढ़ोगे और सिलेबस की कुछ लाइनें उठाकर सच में ये ऑप्शनल पढ़ना शुरू करोगे। तो इसके दो तीन चैप्टर पढ़ लिए, इसका एक दो चैप्टर पढ़ लिया, इसका एक दो चैप्टर पढ़ लिया, उधर ही आपको पता चलेगा कि हकीकत में जो बाहर से ये दिख रहा था वो अंदर से ये है नहीं। आपको उधर ये एलिमिनेट हो जाएगा कि ये भाई मेरे बस की बात नहीं है, ये भी मेरे बस की बात नहीं है, मेरा ऑप्शनल ज्योग्राफी ही बनेगा। समझ रहे हैं आप? This is how you to see interest जो भी होता है वो सिलेबस और कुछ चैप्टर पढ़ने के बाद क्लियर हो जाता है कि मुझे सच में इंटरेस्ट है या नहीं है। ये हो गया तीसरा क्राइटेरिया। चौथा क्राइटेरिया जो दिमाग में आप रखोगे ऑप्शनल के time, that is commonality. Commonality, commonality.
कॉमनैलिटी क्या हो गया? जीएस के साथ ओवरलैप कितना है, overlap with GS, overlap with GS. देखिए फॉर एग्जाम्पल जीएस वन में you have history, geography, social issues. GS two में polity, IR, society. GS three में economy, environment, agriculture, science and tech, disaster management. Basically तो यही सब्जेक्ट है आपके। अब आपने क्या देखा, आपने ज्योग्राफी चुना एज एन ऑप्शनल। अब ज्योग्राफी जैसे आप उठाओगे एज एन ऑप्शनल, आप इसका देखोगे कि ज्योग्राफी अगर मैं ऑप्शनल में कवर करूं तो मेरा जीएस में ज्योग्राफी कितना कवर होगा। ऑप्शनल में ज्योग्राफी पढ़ने की वजह से मेरा जीएस वन में जो ज्योग्राफी आता है क्या वो कवर होगा भी या नहीं होगा। ज्योग्राफी में ऐसा फ़ायदा है कि अगर आपने ज्योग्राफी ऑप्शनल पढ़ा, आपको जीएस में ज्योग्राफी नहीं पढ़ना पड़ेगा, बिकॉज इसका पूरा ही ओवरलैप हो जाता है। ठीक है, ऑप्शनल पढ़ने से जीएस खत्म आपका, जीएस नहीं पढ़ने की ज़रूरत है। अगर आपने यहाँ पर पीएसआईआर उठाया, पॉलिटिकल साइंस इंटरनेशनल रिलेशन, तो इंटरनेशनल रिलेशन कहाँ पर आता है? जीएस टू में। अगर आपने ऑप्शनल में पीएसआईआर उठाया और इंटरनेशनल रिलेशन कवर किया, आपको जीएस टू में इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ने की ज़रूरत नहीं, इसका भी ओवरलैप है। अगर आपने ऑप्शनल में सोशियोलॉजी उठाया, सोशियोलॉजी कवर किया, आपको जीएस में सोसाइटी पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। समझ आ रहा है? इसको हम ओवरलैप कहते हैं कि आपके ऑप्शनल का कितना ओवरलैप हो रहा है जीएस के साथ। अब अगर आपने बोला कि नहीं, मैं थोड़ा अलग किस्म का इंसान हूँ, मुझे साइकोलॉजी पढ़ना है, ठीक है, पढ़ो, साइकोलॉजी अलग से पढ़ना पड़ेगा और उसमें कोई भी फ़ायदा आपको जीएस में नहीं मिलेगा, बिकॉज जीएस के साथ उसका कोई ओवरलैप नहीं है। आमतौर पर ये ओवरलैप और कॉमनैलिटी उन लोगों को देखनी चाहिए जिनके पास कम टाइम होता है एग्ज़ाम देने का। सपोज आपको इमीडिएटली इसी साल एग्ज़ाम देना है, फिर तो आपको वही सब्जेक्ट उठाना चाहिए जो कॉमन है, बिकॉज आपके पास टाइम ज़्यादा नहीं है। जिनके पास अच्छा खासा टाइम होता है वो कॉमनैलिटी को स्किप भी कर सकते हैं। समझा? तो आपके पास है टाइम अच्छा, तो इसको आप थोड़ा कम इंपॉर्टेंस दे सकते हो कि कॉमनैलिटी है नहीं है। तो ये लेकिन एक इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया बन सकता है उन लोगों के लिए जिनको इमीडिएटली जल्दी एग्जाम देना है। नंबर फाइव, कॉमनैलिटी के बाद हमारे पास एक और है, दैट इज Length of the syllabus, length of the syllabus, syllabus की लेंथ। <clears throat> ये मैं क्राइटेरिया बता रहा हूँ आपको समझाने के लिए कि ये उतना इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया नहीं है। मैंने इसको किस लेवल पर रखा? पांचवी लेवल पर। आमतौर पर आप किसी के पास जाते हो जिसको खुद इस एग्जाम के बारे में पता नहीं होता, वो आपको बताएगा कि ये ऑप्शनल मत लो, ये ज़्यादा लेंथी है, ये ऑप्शनल लो, ये कम लेंथी है, ऐसा बोलते हैं कुछ, पर they don't have the good understanding of the exam. आपको मैं ऐसे बताऊंगा, जिस ऑप्शनल का ज़्यादा सिलेबस है उसकी रेंज ऑफ टॉपिक्स सिलेबस में बहुत ज़्यादा कवर करी है उन्होंने। उसमें दो पेज पर तीन पेज पर आपका सिलेबस होगा, इतना लंबा सिलेबस डाला है, रेंज ऑफ टॉपिक्स ज़्यादा रखे हैं। ऐसे वाले ऑप्शनल में जिसमें UPSC ने रेंज ऑफ टॉपिक्स बहुत ज़्यादा रखे हैं, ऐसे ऑप्शनल में डेप्थ में क्वेश्चन नहीं आते हैं। ठीक है। दूसरा ऑप्शनल हो गया जिसमें रेंज ऑफ टॉपिक्स काफ़ी कम है, तो ज़्यादा टॉपिक्स मेंशन नहीं है सिलेबस में, पर उसमें ऐसा घुसा के क्वेश्चन मारेगा ना, आपको दस बार सोचना पड़ेगा कि क्वेश्चन क्या है। बेसिकली रेंज जिसकी ज़्यादा होती है उसमें आपको अगर टाइम लगता है छः महीने वो सारी रेंज कवर करने में, आपको वही लगभग टाइम लगेगा फिलॉसफी कवर करने में। फिलॉसफी का बहुत क्रिस्प सिलेबस है, ज़्यादा सिलेबस नहीं है, पर डेप्थ में क्वेश्चन आएगा उसका। वो डेप्थ डेवलप करने में आपको वही पाँच छः महीने लगेंगे। यहाँ से भी पाँच महीने लग रहे हैं, वहाँ से भी पाँच महीने लग रहे हैं। यहाँ पर रेंज कवर करनी है, वहाँ पर डेप्थ कवर करनी है। ठीक है, ये उतना बड़ा क्राइटेरिया नहीं है length of the syllabus. Please, तो आप जब देखेंगे डोंट गेट बॉदर्ड अबाउट इसका इतना ज़्यादा सिलेबस है, ठीक है, बिकॉज जितना बड़ा सिलेबस होगा उतना उतना डेप्थ में क्वेश्चन नहीं आएगा, जितना कम सिलेबस होगा उतना वो घुसा के क्वेश्चन मारेगा। तो जैसे मैंने अपना जब शुरू किया था इकोनॉमी, बिल्कुल इकोनॉमी लेने से पहले I called one of my teachers and mentors, उनका ऑलरेडी UPSC क्वालिफाई हुआ था नाइनटीन नाइन्टीज़ के बैच के, तो उनको मैंने बोला था कि sir I want to take philosophy, क्योंकि वही मेरा I am a born philosopher, ठीक है ना। <laughs> मैंने कहा मुझे फिलोसफी लेना है because I am deeply like interested in theology और रिलीजियस स्टडीज़ और वो सब, मज़ा आता है उसमें, मुझे बचपन से उसका शौक था। तो मैंने कहा उसमें क्योंकि वही सब पढ़ना है, बुद्धा बुद्धिज़्म बुद्धिज़्म पढ़ना मज़ा आता है उसमें, तो मैंने उनको बोला मुझे लेना ही है। तो उन्होंने मुझे बोला कि मत लो। मैंने कहा उसका सर ये बहुत कम सिलेबस है, मैंने क्वेश्चंस देखे तो उसमें भी बिल्कुल ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते। देखो भाई इसमें बिल्कुल डेप्थ में क्वेश्चन आएगा और डेप्थ में क्वेश्चन आएगा तुम समझ नहीं पाओगे इसको, या तुम्हारी अंडरस्टैंडिंग अगर तुम्हें अच्छे से डेवलप करनी है तो अच्छा टाइम देना पड़ेगा तुम्हें। ऐसा अगर लग रहा है कि तुम दो महीने में ख़त्म कर लोगे तो वो पॉसिबल नहीं है, बिकॉज ये दो महीने का सिलेबस दिख तो रहा है पर इसकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने में वही चार महीने लगेंगे तुम्हें, ठीक है।
Don't get that bothered about your syllabus, ठीक है। लेकिन ये भी है कि अगर सिलेबस जीएस के साथ ओवरलैप हो रहा है, दैट्स एन एडेड बेनिफिट। ये हो गया आपका लेंथ ऑफ द सिलेबस। उसके बाद you have one more criteria, this is very important criteria. क्या आपको अपने ऑप्शनल के सोर्सेज अच्छे मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं? सोर्सेज जितना मैं इसको इंपॉर्टेंस देना चाहूँगा ना उतना कम है सोर्सेज वाला। आपने ऊपर वाले क्राइटेरियाज के हिसाब से आपको लगा कि मुझे जो ऑप्शनल लेना है वो मुझे लेना है, मान के चलिए मैं उठाऊँगा, हम्म, एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर में लूँगा, या मुझे कॉमर्स, अ, में लिखना है ऑप्शनल। अब आप मेरे पास आ गए, सर मैंने डिसाइड कर लिया है मेरा एग्रीकल्चर ऑप्शनल है या मेरा कॉमर्स ऑप्शनल है। कहा ठीक है आप ले लो। तो बस सर मैं किसके पास पढ़ूँ ये? कहा मुझे क्या पता किसके पास पढ़ोगे, बस कॉमर्स में मेरे पास कोई बंदा है नहीं जिसका मैं आपको बता सकूँ कि उसके पास जाओ, या मेरे पास कोई ऐसा टॉपर भी नहीं है जिसको मैं बता सकूँ कि इसके नोट्स जाके पढ़ो, बिकॉज उसमें काफ़ी सोर्स का पता नहीं कि लोगों को ज़्यादा उसमें अवेलेबिलिटी नहीं है। आप श्रीनगर का चप्पा चप्पा छान मारोगे आपको कॉमर्स का कोई भी बंदा नहीं आएगा जिसने जो ऑप्शनल पढ़ाता हो उसका। उसके बरक्स आप बोलोगे सर मुझे एंथ्रोपोलॉजी लेना है, मैं आपको अभी लिस्ट दे दूंगा कि अपाला मिश्रा जो ऑल इंडिया रैंक 10 है उसने अपने नोट्स पब्लिक किए हैं वो करो। Akshat Jain all India rank 3 उसने अपने एंथ्रोपोलॉजी के नोट्स दिए हैं वो पढ़ो। विवेक भासमी उसने अपने नोट्स दिए हैं वो पढ़ो। तो एम्पल सोर्स मटेरियल अवेलेबल है फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है ना। तो इसमें सोर्सेज का बहुत झोल-झाल होता है। तो सब्जेक्ट वो भी लेना है जिसको आपका सोर्स मार्केट में अवेलेबल है, या तो अच्छा टीचर अवेलेबल है, उसकी किताबें अवेलेबल है, उसका मटेरियल नोट में नोट्स अवेलेबल है। ऐसे अभी हम जैसे एंथ्रोपोलॉजी जो Quintessence के बच्चे पढ़ रहे हैं वो किरणदीप सर से पढ़ रहे हैं, तो उनका हमारा ये एक्सपीरियंस रहा है कि उनके ऑप्शनल के जो भी वो 5 महीने पढ़ाते हैं, 5 महीने में उनका ख़त्म हो जाता है एंथ्रोपोलॉजी। जितना भी उनने पढ़ाया होता है और जितने भी उनने नोट्स अपने दिए होते हैं, हैंडआउट्स दिए होते हैं, उससे बाहर केस में क्या UPSC में भी कोई क्वेश्चन नहीं आता है, बिकॉज वो बहुत ज़्यादा मटेरियल अपना उनने जो बनाया है वो बच्चे को दे देते हैं, उसको कोई और चीज़ पढ़ने की ज़रूरत नहीं होती। That becomes enough for him. Why? Because anthropology में है गाइडेंस अवेलेबल। अब उसके बरक्स आप कोई ऐसा ऑप्शनल लोगे जो बीच में से उठाकर आपने कहीं से भी चेरी पिक किया, उसमें एक अच्छा टीचर, एक अच्छे ऑप्शनल का टीचर, उसकी अच्छी किताब है, उसके, उसके अच्छे नोट्स मिलना बहुत मुश्किल है, ठीक है। तो जब भी ऑप्शनल लेना ये चीज़ भी ख्याल में रखना है कि सिर्फ इंटरेस्ट वगैरह के बेसिस पे नहीं, बल्कि क्या सोर्सेज अवेलेबल है या नहीं। तो source material is important. Then you have dynamism. Dynamism, that would be the last criteria. Dynamism.
डायनामिज्म क्या हो गया? कुछ लोगों का ऐसा डर होता है और it it varies from person to person. कुछ लोग होते हैं जिनको करंट अफेयर काफ़ी स्ट्रॉन्ग और काफ़ी तगड़ा और काफ़ी मज़ेदार लगता है। जैसे I am one of those persons, मुझे करंट अफेयर पढ़ना बहुत मज़ा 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 आता है मुझे करंट अफेयर। मैं स्टैटिक चीज़ें अच्छा नहीं पढ़ता मैं। जैसे अगर आप मुझे बोलोगे आप एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ो और आर्ट एंड कल्चर पढ़ो, मेरे बस की बात नहीं है कि मैं वो कंटिन्यूसली बीस दिन पढ़ सकूँ, वो मेरे वो मेरे दिमाग से बाहर की बात है, बिकॉज मुझे इंटरेस्ट डेवलप नहीं होता उसमें टोटली। हाँ, आप मुझे बोलिए नई नई चीज़ें क्या हो रही है दुनिया में, टेक्नोलॉजी में क्या हो रहा है, साइंस में क्या हो रहा है, इकोनॉमी में क्या हो रहा है, पॉलिटी में क्या हो रहा है, वो मुझे बहुत मज़ा आता है उसमें। दूसरा इंसान होता है जिसका करंट बिल्कुल अच्छा नहीं लगता उसको, उसको वही आप पुरानी किताब दो वो उसी को पढ़ेगा दस बार और वो उसी में खुश है। तो वो अलग अलग इंसान का अलग अलग सिस्टम है। तो dynamism could be a part जहाँ पर आपको देखना है कि कुछ ऐसे ऑप्शनल है जिसमें बहुत ज़्यादा करंट अफेयर अपडेट करना पड़ता है और कुछ ऑप्शनल्स ऐसे हैं जिसमें कोई करंट का ज़्यादा अपडेट नहीं होता है। ठीक है, तो आपको खुद सोचना पड़ेगा क्या मैं इसके साथ कंफर्टेबल हूँ या नहीं हूँ, कि मैं ये ऑप्शनल मैं अपडेट करने के लिए रेडी हूँ या नहीं हूँ। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ज्योग्राफी लोगे, ज्योग्राफी एक बार आपको पढ़नी है, नोट्स तैयार करने हैं, ख़त्म बात। अगला अटेम्प्ट दो, उसके अगला अटेम्प्ट दो, उसके अगला अटेम्प्ट दो, वही नोट्स बार बार रिवाइज करने हैं, ज़्यादा उसमें एफर्ट्स नहीं लगेंगे। फिर आपको मैथमेटिक्स देना है या लिटरेचर देना है, आपने उर्दू लिया कि सर मैं उर्दू में ऑप्शन लिखूंगी, तो दे दो उर्दू में, उसमें कोई डायनामिज्म नहीं है। उर्दू में ऐसा कुछ नया नहीं निकल आएगा जो आपको बताएगा कि यू नो जैसे हिंद आर्याई भाषा कहाँ से निकल कर आई, तो वो थोड़ा हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव है। तो हमारा लैंग्वेज सिंटैक्स क्या है उर्दू के ऑप्शनल में, वही मीर तकी मीर तो वही रहेगा, गालिब तो वही रहेगा, इकबाल तो वही रहेगा, उसमें कोई नया घुसेगा नहीं नया इकबाल, वही आपको शेर व शायरी है, वही आपकी तशरीह है, ठीक है ना। इसमें डायनामिज्म नहीं है, लेकिन डायनामिज्म बाकी सब्जेक्ट्स में है। अगर आपने पॉलिटिकल साइंस इंटरनेशनल रिलेशन लेना है, ये बहुत डायनामिक सब्जेक्ट है, ये उसी इंसान को लेना चाहिए जो जो कंफर्टेबल है करंट अफेयर के साथ, उसको बार बार वो रिवाइज़ करेगा, बार बार अपडेट करेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी उसको, ठीक है। पी एस आई आर में अच्छा खासा डायनामिज्म है। जैसे ज्योग्राफी लिटरेचर के साथ आप यहाँ हिस्ट्री भी डाल सकते हो, तो हिस्ट्री में कोई डायनामिज्म खास नहीं होता। हाँ, कोई नई चीज़, कोई नई एक्सकवेशन होती है, इसमें भी करंट अफेयर होता है, पर वो करंट से टॉपिक उठता है, न्यूज़ तो असल में पुरानी ही होती है। जैसे मैं आपको ऐसे समझाऊंगा, बाल गंगाधर तिलक का रिसेंटली हंड्रेड डेथ एनिवर्सरी था, तो ये डेथ एनिवर्सरी तो अभी करंट अफेयर में था न्यूज़ में, लेकिन क्वेश्चन ये न्यूज़ से उठाकर बाल गंगाधर तिलक के कंट्रीब्यूशन पे पूछेंगे, जो हिस्टोरिकल क्वेश्चन होगा। यानी आपको कोई नया नहीं पूछेगा कि नई रिसर्च क्या हुई है बाल गंगाधर तिलक के बारे में, ऐसा नहीं। तो जैसे महात्मा गांधी का कुछ नया कुछ दिन होगा, कोई सेकंड गांधी जयंती पे आपका एग्जाम आ गया तो, तो आपको वो उसमें गांधी जयंती के थ्रू क्वेश्चन उठाकर गांधी के कंट्रीब्यूशन पे सवाल देंगे, उसके आइडियल, आइडियलिज्म पे क्वेश्चन आएगा। तो क्वेश्चन तो हिस्ट्री का ही होगा, पर उठे, उठेगा करंट अफेयर से। ये वाला पूरा करंट अफेयर का ही क्वेश्चन होगा। जैसे कि यूक्रेन के आने के बाद, यूक्रेन रशिया के क्राइसिस के बाद इंडिया का जो ये इंक्रीज्ड इंक्लिनेशन हो रहा है टुवर्ड्स द वेस्ट, तो इससे इंडिया के जियोपॉलिटिकल क्या कंसर्न्स बन सकते हैं, या तालिबान के आने के बाद इंडिया के क्या सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं, या नक्सलिज्म का म-, मामला कैसा बिगड़ रहा है, म्यांमार के साथ हमारी कैसी रिलेशनशिप बन रही है, ठीक है ना। या अभी हमारा हिस्टोरिकल, हमारा हमेशा रहा है कि हम पैलेस्टाइन के कॉज को सपोर्ट किया है इंडिया ने जब से आज़ाद हुआ है, नेहरू के टाइम से, कि we were always for the cause of Palestinians, हमने हमेशा उनको यूनाइटेड नेशन में सपोर्ट करा है। लेकिन इंडिया अब इंक्रीजिंगली, अ, अलाइन हो रहा है इसराइल के साथ, तो वो इंडिया के हिस्टोरिकल स्टांस को कैसे चेंज करेगा, ये डायनामिक पोर्शन है। ये आपको हिस्ट्री की किताबें में नहीं है, तो अब डायनामिक पोर्शन कवर करना है, करंट से कवर करना है, अखबारों से कवर होगा ये, समझ रहे हो आप। तो you have to be comfortable in that. तो based on the dynamism, if you are comfortable with current affair you go for like P S I R वाला optional, if you are not comfortable तो ये आपके अच्छे ऑप्शनल्स हैं। समझ आ रहा है? इसका कंबाइंड इफेक्ट, इसकी खिचड़ी बनाकर आपको खुद समझ आएगा कि मेरा ऑप्शनल कौन है, और उसमें फिर परेशान नहीं होना। एक बार ले लिया आपने ऑप्शनल तो बस फिर उस पर you have to stick to it, उस पर मेहनत करनी है, धीरे धीरे फिर डेवलप हो जाती है अंडरस्टैंडिंग। क्लियर है? <clears throat> लास्ट चीज़, मेरे पास बस पाँच मिनट है। मैं नोट मेकिंग पे ऑलरेडी मोमिन सर ने बात की है, बट मैं जल्दी से उस पर जस्ट ब्रश इट अप। परसों से जब आप आएंगे फर्स्ट, अ, से जब आपका ज्योग्राफी चलेगा, आपको गारंटीड, और उस पर मैं हम आपको हर दिन चेक करेंगे ये चीज़ कि क्या आप अपने लेक्चर्स की सिनॉप्सिस बनाते हो या नहीं बनाते हो। सिनॉप्सिस बनाना बहुत ज़रूरी है। सिनॉप्सिस बनाने का मतलब हो गया जो हम आपको यहाँ पढ़ाते हैं, जो हम आपको कंटेंट देते हैं, साथ में हमने आपको कोई हैंड आउट दे दिया, पीडीएफ दे दिया, साथ में आपको बोला कि ये, ये फलाना टॉपिक एनसीईआरटी के चैप्टर नंबर फाइव से पढ़ लेना ये टॉपिक, तो आपने क्या वो पढ़ा और क्या वो आपने जॉट डाउन किया नहीं किया, और वो आपने सिनॉप्सिस बनाए या नहीं बनाए। आप अभी सारे बच्चे कौन से ग्रुप में हो?
क्यों?
स्कॉलरशिप वाले ग्रुप में हो? ठीक है, सब के सब। अभी मैं उसमें ना एक सिनॉप्सिस की एग्जाम्पल भेज रहा हूँ। ये हमारे एक स्टूडेंट थे, उनका क्वालिफाई हो गया। अब चेक करो, ये मिल गया, आ गया ना? ओपन करो इसको। आप सबके ऐसे नोट्स होने चाहिए, सबके ऐसे नोट्स होने चाहिए। आपकी वो कर्सिव राइटिंग जो लिखते थे वो घर पे रखना अब, और वो जो फोर लाइन कॉपी होती थी वो भी घर पे रखना। हमें आपकी कॉपी चाहिए बिना लाइंस के, प्लेन पेजेस, ठीक है। बेहतर रहेगा कि पेजेस पे लिखो, अगर पेजेस पे लिखना नहीं आता तो एक प्लेन पेज वाली स्पाइरल वाली कॉपी ले आओ, उसमें उसके ऐसे तीन हिस्से करो और तीन हिस्सों के हिसाब से बिल्कुल सिनॉप्सिस इसी तरीके से कंसाइज बनाने हैं।
सर हमें कर्सिव में नहीं लिखना, आंसर राइटिंग करनी है।
वो तो जब आंसर लिखोगे तब, मैं नोट मेकिंग की बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। This is note making, because अगर आपने ये नहीं किया ना, आपने, आप जो परसों से नोट्स बनाओगे वो कल को मसाले वाले को बेचने पड़ेंगे आपको, बिकॉज आपके इतने नोट हो जाएंगे, आपको एक साल में इतना ज़्यादा पढ़ना है हमारे पास कि आप अपने घर पे खुद की लाइब्रेरी खोल सकते हो अपने नोट्स से, और वो फिर नोट्स रिवाइजेबल नहीं होते, वो रिवाइज नहीं हो पाता है। दीज आर द नोट्स जिनको आप रिवाइज कर सकते हो कल को, ठीक है। तो बहुत कंसाइज नोट्स बनाने हैं, बहुत कंसाइज। दंदर्शन लेखन किया, कभी भी पूरे सेंटेंसेस नहीं लिखने कि आप पूरे सेंटेंसेस लिखोगे it is defined like this, ऐसा कुछ भी नहीं। Just write down the keywords. वो कीवर्ड्स दिमाग में छपेंगे दस बार रिवाइज करके, उसके बाद वही कीवर्ड्स आपको एग्जाम में याद आएंगे।
ये सर क्लासरूम में बनाए हैं।
नहीं नहीं, ये क्लासरूम का उठाकर एनसीईआरटी एनसीईआरटी जोड़कर घर पे बनाए हैं, ठीक है ना। और हम आपको लिखाएंगे, जो भी लिखाएंगे घर पे आपको नए से लिखना है, ऐसे नोट्स बनाने, उसमें एनसीईआरटी ऐड करनी है, वो एक्स्ट्रा पॉइंट मिलेगा कहीं से वो ऐड करना है, और फिर जाके ये सिनॉप्स तैयार करना है। यही फिर रिवाइज करोगे आप बार बार। आपका पूरा का पूरा मान के चलो, अगर आप जी, जी सी लियोंग देखिए अपनी किताब, सोलह से अठारह पेजेस का है वो, वो पूरी जीसी अठारह चैप्टर्स है उसमें, वो पूरी जीसी लियोंग मेरे पास छः पेजेस में है, पूरी जीसी लियोंग मैंने एक बार पढ़ी है वो, उसके नोट्स तैयार करके ख़त्म की। मैंने ज़िंदगी भर जीसी लियोंग नहीं देखी, जो जब भी देखा अपने ही नोट्स देखे। तो ऐसा नहीं करना कि आपने कोई किताब उठाई, उसके बाद वो किताब पढ़ी, फिर नोट बनाए, फिर फिर से वही किताब पढ़ रहे हो, क्यों? एक बार आपने नोट बनाए फिर नोट ही पढ़ो, किताब को बंद करो फिर, बिकॉज वो नोट ही बार बार रिवाइज होगा, ठीक है। इसको अच्छे से देखकर कल से परसों से जब आओगे तो ऐसे ही नोट्स बनाने हैं, और वो कम से कम जेके बैंक वाली कॉपी किसी के पास नहीं होनी चाहिए, ठीक है। All right, thank you.
Sir आप।
मंथ से पढ़ना स्टार्ट करना चाहिए?
ऑप्शनल अभी आपका है कौन सा मई मई से शुरू होगा। मान के चलो February by the end of February you should be done with your optionals ठीक है? तो फेब्रुवरी से पहले चार पाँच महीना शुरू करना है।
सर यहाँ पे हमें।
यहाँ पर ऑप्शनल आपके जो अवेलेबल है that is geography sociology history anthropology और पी एस I R but वो हम दिल्ली से पढ़वाएँगे, ठीक है? उसमें पूरा सेटअप है हमारे पास। जिसको जब लेना होगा तो you let us know.